नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों, आप अगर कहीं से भी charging bulb लेते हैं तो एक चीज़ हमेशा याद रखें कि charging bulb यहाँ पर देखिए, जो मैं आपको स्क्रीन पे बल्ब दिखा रहा हूँ, इस तरीके का आपको बल्ब नहीं लेना है जो डीओबी के अंदर आता है, क्योंकि जो डीओबी के अंदर आपका charging bulb आएगा उसके अंदर प्रॉब्लम क्या होती है कि उसकी लाइफ बहुत कम होती है और वो आपका पंद्रह से बीस दिन चलेगा और उसके बाद वो ख़राब हो जाएगा। तो आपको देखिए बल्ब जो है चार्जिंग वाला अगर लेना है तो वो किस तरीके से लेना है। देखिए मेरे पास ये charging bulb है, तो ये एम सी पी सी बी के अंदर charging bulb है। अब यहाँ पर देखिए थ्री वायर लगे हुए हैं, यहाँ पर आपको एम सी पी सी बी अलग मिलेगी, इसके अंदर चार्जिंग जो आपकी मॉड्यूल है यहाँ पर सर्किट है वो अलग मिलेगा, और यहाँ पर आपको लिथियम बैटरी लगी हुई मिलेगी। तो आपको बल्ब जो है इस तरीके से लेना है, क्योंकि इस बल्ब की जो है लाइफ बहुत ज़्यादा होती है। ये आपको मार्केट में थोड़ा महंगा तो मिलेगा, लेकिन इसकी लाइफ ज़्यादा होती है। और जो डी ओ बी बल्ब मैंने अभी आपको स्क्रीन पे दिखाया वो वाला बल्ब आपको नहीं लेना है, क्योंकि उसको उससे जो है आपका जो पैसा है वो वेस्ट चला जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ये वाला जो बल्ब है, मैं इसको जला के भी दिखाता हूँ, ये देखिए, और इसकी लाइफ भी ज़्यादा होएगी क्योंकि इसके अंदर यहाँ सर्किट लगा हुआ है, ये देखिए। तो ये अभी हमारा चार्जिंग पे है, और जब हम इसको क्या कहते हैं एसी पे जलाएंगे तो इसका जो बीच वाला एम सी पी सी बी है वो जलेगा। तो इसमें led इस तरीके से काम करती हैं। ये देखिए मैं अभी आपको दिखाता हूँ। तो ये देखिए, और जो ये led अभी नहीं जल रही है ये हमारी एसी से जलेंगी। तो ये वाला बल्ब जो है आपको इसी तरीके से यही चीज़ देखना है कि ऊपर एम सी पी सी बी यहाँ पर लगी हुई इस तरीके से मिलेगी और तीन वायर मिलेगी और ऊपर कोई भी सर्किट नहीं मिलेगा। अगर आपको बढ़िया बल्ब लेना है, और जो मैंने आपको स्क्रीन पे दिखाया था वो नहीं लेना है, क्योंकि वो पंद्रह से बीस दिन चलेगा और ख़राब हो जाएगा और आपके पैसे जो हैं वेस्ट चले जाएंगे। तो दोस्तों मेरी ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और बेल का आइकन को ज़रूर दबाना। मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।